नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि अप्रैल मई जून 2022 ये बड़ी घटनाएं आपका इंतजार कर रही है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए अप्रैल मई और जून 2022 का महीना कैसा रहेगा, वह कौन सी बड़ी घटनाएं हैं जो आपका इंतजार कर रही है। तो यदि आप मिथुन राशि के जातक हैं और वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और महत्वपूर्ण रहने वाली है। और साथ ही साथ मिथुन राशि के जातकों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके तमाम ग्रह गोचर स्थितियां इन तीन महीनों में कैसे रहेगी मिथुन राशि के जातकों। उसके बाद हम बात करेंगे आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, प्रेम संबंध कैसे रहेंगे, लव लाइफ कैसे रहेगी, पारिवारिक जीवन के साथ साथ स्वास्थ्य, एजुकेशन और साथ ही साथ आपकी विदेश की यात्राएं और धन की स्थिति कैसी रहेगी, कारोबार की स्थिति, नौकरी की स्थिति कैसी रहेगी, दुकान कैसी रहेगी, महत्वपूर्ण पहलुओं के बारे में हम चर्चाएं करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मिथुन राशि को बात कर लेते हैं आपके ग्रह गोचर स्थितियों के बारे में। तो देखिए अप्रैल मई जून ये तीन महीने बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। पहली बात तो अप्रैल का महीना ग्रहों के लिहाज से अगर देखा जाए तो बड़ा परिवर्तन होने वाला है। सबसे पहली बात तो विशेष जो ध्यान देने योग्य है, मिथुन राशि को अप्रैल के महीने में सभी के नौ के नौ ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य, मंगल, बुध, शनि, शुक्र, राहु, केतु सभी ग्रह लगभग लगभग नौ के नौ ग्रह परिवर्तन करेंगे। और यहाँ पर हम बात करते हैं, देखिए सूर्य जो ग्रहों के राजा कहे जाते हैं, तो देखिए इनका चौदह अप्रैल को राशि परिवर्तन होगा और ये अपने उच्च की राशि में आएंगे, यानी आपके लाभ भाव पे आएंगे मिथुन राशि को। और ये मई के महीने में फिर से इनका परिवर्तन होगा वृषभ राशि में, फिर मिथुन राशि में इनका जून के महीने में यानी कि परिवर्तन होगा। तो अप्रैल मई जून ये तीन महीनों का राशिफल हम बता रहे हैं। साथ ही मिथुन राशि को यहाँ पर शनिदेव की बात करें तो उनतीस अप्रैल को इनका बड़ा परिवर्तन होगा और ये मकर से कुंभ राशि में जाएंगे। मई जून के महीने में ये कुंभ राशि में ही गोचर करेंगे, यानी आपके भाग भाव पे। और यहाँ पर बात करें तो आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह का बुधादित्य राजयोग का निर्माण होगा सूर्यदेव के साथ और राहु केतु का बड़ा परिवर्तन होगा। ग्यारह अप्रैल को इनका परिवर्तन हो रहा है और ये राहु केतु यानी कि राहु वृषभ से मेष राशि में, चूंकि राहु हमेशा उल्टी चाल चलते हैं, केतु भी उल्टी चाल चलते हैं, ये हमेशा सदैव वक्री रहते हैं, ये कभी मार्गी नहीं होते हैं, तो ये उल्टे ही राशि में आएंगे मेष और तुला राशि में, और ये मई जून में इन्हीं राशि में रहेंगे। और यहाँ पर जैसे कि शुक्र का भी राशि परिवर्तन होगा, मंगल ग्रह का भी राशि परिवर्तन होगा तीन महीनों में। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियाँ। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे मिथुन राशि के जातकों की आपके इन तीन महीनों में क्या शुभ परिणाम ये ग्रह देने वाले हैं। आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य एजुकेशन कैसी रहेगी, लव लाइफ कैसी रहने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मिथुन राशि के जातकों आपके करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार के बारे में। तो देखिए मिथुन राशि के जातकों, करियर में आपको महत्वपूर्ण मौके मिलेंगे, लेकिन कुछ सावधानियां भी आपको रखने की ज़रूरत है, क्योंकि विशेषकर कुछ बड़ी घटनाएं जो आपका इंतजार कर रही है आपके लिए, यानी कि कुछ परेशानियों का कारण बन सकती है। जैसे कि जहां पर आप नौकरी करते हैं, जहां पर आप जॉब कर रहे हैं, वहां पर अपने उच्च अधिकारियों के साथ, अपने बड़े अधिकारियों के साथ तालमेल बेहतर बना के चलना होगा, स्टाफ के साथ, क्योंकि यहाँ पर मतभेद होने की योग बन रहे हैं और साथ ही साथ अलगाव की स्थिति बन सकती है, नौकरी छूटने के योग बन सकते हैं। हालांकि आपको बाहरी दूसरी कंपनी से ऑफर आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर परिश्रम, मेहनत, भागदौड़ भरी ज़िंदगी रहेगी, इसलिए थोड़ा सा आपको परिश्रम करना पड़ा करना पड़ेगा और अपने बॉस से, अपने अधिकारियों से तालमेल को बेहतर बना के चलना होगा। यानी क्रोध और गुस्से से बाहर निकलने की ज़रूरत होगी। वहीं बिजनेस, व्यापार, कारोबार की बात करें तो मिथुन राशि को यहाँ पर कोई महत्वपूर्ण डील आपके हाथों से जा सकती है प्रतिद्वंदियों की वजह से, इसलिए थोड़ी सी परेशानी होगी। लॉटरी सट्टा में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें, नहीं तो नुकसान घाटा हो सकता है, पैसे फंसने का डर बना रहेगा। उधार कर्जा किसी को ना दें और खासकर अपने कारोबार का विस्तार करने के लिए दिन रात मेहनत तो करनी पड़ेगी। मिथुन राशि को सोच विचार कर ही कोई निर्णय लें, कोई फैसला लें। जल्दबाजी में आकर और जज्बात में आकर कोई भी गलत फैसला निर्णय बिल्कुल भी ना लें। मिथुन राशि को एक चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखें, पार्टनर में अगर कोई बिजनेस, व्यापार, कारोबार करते हैं तो पारदर्शिता रखना होगा। अगर आप पारदर्शिता नहीं रखते हैं तो निश्चित तौर पर परेशानियों का सामना भी करना पड़ेगा, अलगाव की स्थिति बन सकती है। और वहीं आपको बैंकिंग के क्षेत्र में अगर कोई महत्वपूर्ण लोन आप जो बार बार अप्लाई कर रहे थे उसमें रुकावट या फिर आपको देरी हो सकती है। तो गाड़ी वाहन का भी प्रयोग ना करें, वरना दुर्घटनाएं, चोट चपेट लग सकती है। स्वास्थ्य का आपको परेशानी, चूँकि यहाँ पर अप्रैल के महीने में स्वास्थ्य में गड़बड़ी होगी और मई जून में आपके स्वास्थ्य में ठीक होगा। हालांकि आपको आपके घर में जो अविवाहित जातक है उनके लिए बेहतर योग बनेंगे, उनके शादी विवाह होते नजर आएंगे, उनके लिए शादी विवाह के नए रिश्ते तय होंगे, शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यों का आयोजन होगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा अपने स्वास्थ्य को लेकर और किसी को भी उधार कर्जा किसी के बहकावे में आकर या फिर कोई गलत फैसला निर्णय इंपॉर्टेंट तो बिल्कुल भी ना लें। और साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। पैतृक संपत्ति को लेकर, हिस्सेदारी को लेकर और ज़मीन प्रॉपर्टी को लेकर कुछ मतभेद हो सकता है घर परिवार में। तो यहाँ पर भी आपको फोकस बना के रखना होगा। कोई आपके साथ धोखा देने की कोशिश भी कर सकता है और पीठ पीछे कोई आपकी बुराई भी कर सकता है। तो मिथुन राशि को सतर्कता और सावधानी दोनों आपको रखने की ज़रूरत होगी। हालांकि यहाँ पर जीवन साथी के साथ बात की जाए तो जीवन साथी से आपको अप्रैल और मई के महीने में थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। किसी बात को लेकर नोकझोंक हो सकती है, लेकिन जून के महीने में आपके संबंधों में काफ़ी मजबूती आएगी, संतान की प्राप्ति के योग बनेंगे, संतान आपका कहना मानेंगे और आपके कहे अनुसार कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। खासकर यहाँ पर देखा जाए तो आपको मई के महीने में और जून के महीने में संतान की तरफ से भी कोई नोक झोंक देखने को मिल सकती है, तालमेल में कड़वाहट आने की संभावना बन सकती है। और यहाँ पर अगर बात करें हम आपके शिक्षा के क्षेत्र में तो विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर मेहनत करने की ज़रूरत है। हालांकि आपको रिजल्ट, जिस रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे, जो आपने एग्जाम दिया था पिछले समय, उसका रिजल्ट आपके फेवर में आ सकता है।
और यहाँ पर देखा जाए तो देखिए भाग दौड़ की ज़िंदगी बनी रहेगी और मिथुन राशि को यहाँ पर प्रेम संबंधों में भी किसी बात को लेकर अनबन या फिर तनाव की स्थिति बन सकती है। कोई तीसरे पक्ष की वजह से, इसलिए तुरंत तीसरे पक्ष को प्रतिक्रिया देने की ज़रूरत होगी। स्वास्थ्य का हमने पहले ही कहा कि थोड़ा सा बुरा असर देखने को मिलेगा, भाग दौड़ की ज़िंदगी रहेगी। विदेश की यात्राएं करनी पड़ सकती है। विदेश यात्रा करते समय कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें, वरना चोरी होने का, खोने का डर बना रहेगा। स्वास्थ्य पर भी बुरा असर देखने को मिलेगा। तो कुछ बड़ी घटनाएं जो आपको परेशान कर सकती है, जैसे कि आपको इसमें आपके करियर में, आपके बिजनेस, व्यापार, कारोबार में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखें। और यहाँ पर देखा जाए तो पड़ोसियों के साथ भी किसी बात को लेकर अनबन या फिर असंतोष जाहिर हो सकता है। और खासकर मिथुन राशि को परहेज करें, किसी से वाद विवाद न करें, क्रोध न करें, लड़ाई झगड़े से दूरी बना के चले और खासकर कुछ ऐसे कार्य न करें जो कि यहाँ पर आपके विवादों का कारण बन सकता है। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि को ये तीन महीने अप्रैल, मई, जून के महीने में आपको कुछ सावधानियां बरतनी है। लेन देन न करें और गुस्सा, ईगो बिल्कुल नहीं करना है। क्रोध में आकर, आवेश में आकर कोई महत्वपूर्ण फैसला और निर्णय न लें। ध्यान रखें कि यहाँ पर आप जो भी काम करें सकारात्मक सोच के साथ करें तो विशेष लाभ होगा। मिथुन राशि को विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें इन तीन महीनों में तो बेहतर परिणाम होगा। और आप गणेश भगवान को दूर्वा की माला चढ़ाएं और साथ ही गाय को रोटी घास जरूर खिलाएं तो इससे विशेष लाभ होगा। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए अप्रैल, मई, जून 2022 का राशिफल। तो दोस्तों ज़्यादा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। जय शनिदेव।